नमस्ते दोस्तों, चैनल में आप सबका स्वागत है। आज हम फिर से free kundli reading के रिगार्डिंग जो एक वीडियो बनाते हैं उसके रिगार्डिंग आए हैं। और जो 30 अगस्त के तक जिन्होंने मुझे कुंडली प्रोवाइड की थी उनकी कुंडलियों में से जो सिलेक्ट हुई है कुंडलियाँ, उनमें से अभी तक सारी नहीं हुई है, जो जो सिलेक्ट होती चली जा रही है उन उनकी वीडियो बनाता चला जा रहा हूँ मैं। तो अभी जिनकी कुंडली सिलेक्ट हुई है उनके रिगार्डिंग आज हम बात करेंगे। लिंक आपको मैं आपके व्हाट्सएप पे प्रोवाइड कर दूंगा, जिन जिनकी कुंडली सिलेक्ट हो होगी और जिनकी रीडिंग होगी उनको वीडियो अपडेट करके उनके उनके व्हाट्सएप पे लिंक प्रोवाइड कर दिया जाएगा। आपको आपको वो सब पूछने की या टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर आपकी कुंडली सिलेक्ट नहीं होती है तो आप लोग रिपीट लिख के फिफ्टीन सितंबर डाल दीजिए। मैं फिफ्टीन सितंबर के बाद फिर से आप लोगों की सिलेक्शन प्रोसेस में डालने की कोशिश करूँगा अगर आपकी कुंडली सिलेक्ट नहीं होती है तो, जो कि आप एक हफ्ते बाद करिएगा, क्योंकि एक हफ्ते बाद ही मेरे मेरे हिसाब से मैं सारी रीडिंग कर करूँगा। तो एक हफ्ते बाद अगर आपकी कुंडली सिलेक्ट नहीं होती है तो आप वो प्रोसेस में डाल सकते हैं। दूसरा तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जो जो लोग वीडियो जो जो लोग पहली बार वीडियो देख रहे हैं और उनको भी अपनी रीडिंग करवानी है तो वो मेरे को डिस्क्रिप्शन में जो नंबर है उस पर व्हाट्सएप प्रोवाइड कर दे, अपना date of birth, time, place, अपना नाम, जेंडर और अपने दो सवाल प्रोवाइड कर दे। मैं कोशिश करूँगा जी कि आप अगर कुंडली सिलेक्ट होती है तो आपके दो सवालों की जवाब दूँ। अगर पर्सनल रीडिंग करवाना है तो भी आप मुझे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं, इसी नंबर पे करिए जो डिस्क्रिप्शन में नंबर है। पर्सनल रीडिंग चार्जेबल होती है, जैसे कि आप लोगों को पता ही है, तो पर्सनल रीडिंग चार्जेबल होगी। लेकिन अगर आप free kundli reading करवाना चाहते हैं तो चैनल सब्सक्राइब करिए और अपना डिटेल प्रोवाइड कर दीजिए। मैं अगर सिलेक्ट होगी तो मैं आपके सवालों के जवाब प्रोवाइड करूंगा। बहरहाल अब पॉइंट ऑफ व्यू होता है जी कि ये जो कुंडली आज मैंने ली है उनके उसकी रिगार्डिंग बात कर लेते हैं। ये कुंडली अजय जी की है। अजय जी 29 इयर्स के हैं। इनकी महादशा जुपिटर की चल रही है, 2031 तक चलेगी, 2015 से स्टार्ट थी। अंतरदशा मरकरी केतु की ख़त्म हो चुकी है, 22 में मरकरी और 23 फरवरी तक केतु की अंतरदशा खत्म हो गई है और अब वीनस की चल रही है जो 2025 तक चलेगी। 2025 तक केतु की वीनस की अंतरदशा चलेगी। इनके दो सवाल है। पहले सवाल करने से पहले मैं बात कर लूँ जी कि इनके जो प्लानिटरी पोजीशन है उनके रिगार्डिंग बात कर लूँ। काफ़ी सारी प्लानिटरी पोजीशन है। मरकर मार्स यहाँ पे पहले घर में बैठ के तीन दृष्टि दे रहा है, चौथे घर में, सातवें घर में, आठवें घर में। शनि यहाँ पंचमेश योग कारक प्लानिट होके योग या एजुकेशन के घर में बैठ के और त्रिकोण में बैठ के आपको तीसरी तीन दृष्टि दे रहा है, सातवें घर में, ग्यारहवें घर में और दूसरे घर में। उसकी तीन दृष्टियां हैं। और यहाँ पे जुपिटर अब भी अपने पाँच तीन दृष्टियों से अपना कन्वीनियंस के घर पे दृष्टि दे रहा है, उसके बाद अपने घर पे हेल्थ और लोन के घर पे दृष्टि दे रहा है और लास्ट दृष्टि दे रहा है अष्टमेश पे, आखिरी घर पे, आठवें घर पे दृष्टि दे रहा है। और यहाँ पे राहु भी अपनी पंचम दृष्टि और केतु भी अपने सॉरी राहु भी अपनी तीन दृष्टि और केतु भी अपनी तीन दृष्टियाँ जैसे देता है वैसे दे रहा है। केतु यहाँ पे एक्सपेंसिव के घर पे दृष्टि दे रहा है, फिक्स एसेट्स के घर पे दे रहा है और कन्वीनियंस के हाउस पे दे रहा है। और राहु यहाँ पे फिर से लोन और एक्सपेंसेस डिजीज़ के हाउस पे दृष्टि दे रहा है, फिर एट्थ हाउस पे दृष्टि दे रहा है और फिर आपके जॉब के हाउस पे दृष्टि दे रहा है।
अजय जी के दो सवाल थे, क्या मुझे फॉरेन सेटल होना चाहिए? क्योंकि उनके पास कई लोगों ने, कई उनकी मदर ने, उनकी जो उन्होंने पर्सनल डिटेल मुझे बताया, उनके फैमिली मेंबर्स ने उनके कुंडली कई बार रीड करवाई है और उनको कई बार बोला है जी कि आपको फॉरेन सेटल हो जाना चाहिए तो आपको फ़ायदा मिलेगा। दूसरा पॉइंट वो उन्होंने पूछा कि वेल्थ जनरेशन कब होगी और कैसे होगी। अब इम्पोर्ट उन अपनी मेहनत से वो चाहते हैं कि उनकी वेल्थ जनरेशन हो। और तीस ये दो सवाल उनके, उन्होंने कई सारे सवाल पूछे थे, इसमें से दो सवाल मैंने ये पुट अप किए हैं, लेकिन उनके मैं कई सारे सवालों के जवाब देने की अभी कोशिश करूँगा। अजय जी, आपने सबसे पहले मेरे से जो चीज़ें बात करी उसमें से आपने कहा था आप डोनेट करना चाहते हैं, लोगों को हेल्प करना चाहते हैं, लेकिन आप पैसा कमाएँगे तभी आप हेल्प कर पाएंगे, ये आपको भी पता है। तो पॉइंट ये है अजय जी, अगर पैसा कमाना है तभी तो हेल्प कर पाएंगे ना। तो जहाँ से पैसा आ रहा है उस चीज़ को पे फोकस करिए। जहाँ पे जब पैसा नहीं होगा तो फाइनेंशियल एड या फाइनेंशियल असिस्टेंस कैसे किसी को देंगे जब आपके पास ही पैसा नहीं होगा। तो मेरा पॉइंट ये है जी कि आपको अगर किसी एस्ट्रोलॉजर ने बोला है या किसी ने बोला है फॉरेन सेटलमेंट के लिए, तो आप उसको, मैं जानता हूँ कभी-कभी क्या होता है, जो चीज़ आपको करनी होती है ना उसी चीज़ में कभी-कभी मन नहीं लगता, ठीक है, लेकिन आपको वो चीज़ करनी पड़ेगी, क्योंकि अगर आप अपनी पर्सनल लाइफ में कुछ ग्रोथ चाहते हैं तो शायद आपको ये काम करना पड़े। <clears throat> क्यों करना पड़े उसके जवाब मैं दे सकता हूँ। देखिए, वर्किंग लॉर्ड है मून, वो भी ट्वेल्थ हाउस में जाके बैठ गया है। इनकम लॉर्ड है सन, वो भी ट्वेल्थ हाउस में जाके बैठ गया है। भाग्येश का मालिक होके और व्ययेश का मालिक होके मरकरी, मरकरी खुद जाके अपने ही घर में ट्वेल्थ हाउस में जाके बैठ गया है। लोन, डिजीज, डेप्थ का मालिक होके और इन एक तरीके से देखा जाए करेज और हिम्मत का भी कुछ हद तक मालिक होके जुपिटर खुद जाके ट्वेल्थ हाउस में बैठ गया है और खुद भी सिक्स्थ हाउस का ओनर होके ट्वेल्थ हाउस में जाके बैठा हुआ है। तो नीच भंग राजयोग बना रहा है, ये भी नीच होके बैठा हुआ है, ट्वेल्थ हाउस का मालिक होके मरकरी खुद ही ट्वेल्थ हाउस में जाके बैठा है। तो इनकम, वर्क, लक, तीनों चीज़ों के ओनर यहाँ बैठे हैं ट्वेल्थ हाउस में। तो आपको फ़ायदा तो बाहर से ही मिलेगा, एक्सपेंसेस में मिलेगा। अब बात ये आती है जी कि आपको ये कर, आपको फॉरेन जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। इतना कह देता हूँ जी कि अगर फॉरेन नहीं जाना चाहते, एटलीस्ट अपने बर्थ प्लेस से दूर चले जाइए, जहाँ पे आप पैदा हुए हैं, जैसे आप जहाँ आपकी जो बर्थ प्लेस है वहाँ से अगर आप दूर चले जाएंगे तो इसके इफेक्ट्स काफ़ी हद तक पॉजिटिव होने लगेंगे इंस्टेड ऑफ बीइंग नेगेटिव। अगर अपने बर्थ प्लेस से आप दूर हैं और इंडिया में हैं तो भी आपको अगर इसका बेनिफिट नहीं मिल रहा है तो, तो मैं आपके पास कोई ऑप्शन नहीं देता हूँ। मैं आपको सिंपल बात बोलता हूँ ठीक है, आपको फॉरेन लैंड ट्रैवल करना चाहिए तो ही आपको बेनिफिट मिलेगा। अगर आपके पास अपॉर्चुनिटी आती है, क्योंकि गुरु के अंतर्दशा महादशा चल रही है, अपॉर्चुनिटी आएगी।
आपके लिए कुछ वार्निंग्स हैं। पहली वार्निंग ये है कि राहु आपके सेकंड हाउस में बैठा हुआ है। राहु सेकंड हाउस में बैठ के स्मार्ट वर्क करवाता है, स्मार्ट माउथ बनाता है, स्मार्ट स्मार्ट चीज़ें कराने की या टेढ़े तरीके से काम कराने की आपको प्रशिश मतलब आपको एक्सपीरियंस है, ठीक है। अब आपकी दशा चल रही है गुरु की। गुरु क्या करते हैं, ज्ञान के मालिक हैं और राहु के साथ इनका उतना बनता नहीं है। अब गुरु क्या कर रहे हैं, यहाँ पे आपको सीधे रास्ते पे ले जाने की कोशिश करेंगे, चाहे वो परेशानी से हो, खर्चे से हो, किसी भी चीज़ से हो। और आप मान, आप हो सकता है जी कि उसमें एक्सेप्टेंस नहीं आ पा रहा है, क्योंकि राहु यहाँ पे सेकंड हाउस में बैठ के फास्ट फॉरवर्ड काम कराने के लिए आपके अंदर की जो सोल है उसको फॉर उसको प्रोसेस कर रहा है। अब इतना एनालिसिस जो एंशिएंट एनालिसिस है वो ना करके मैं एक सिंपल लॉजिक देता हूँ। देखिए, मैं भी आज यूट्यूब में बैठा हूँ, मैं भी आज यूट्यूब से काम करता हूँ, उसका शायद रीज़न ये है जी कि एयर प्लैनेट जो राहु है उसका असर मुझ पे भी है कहीं ना कहीं। तो आपको भी मैं एडवाइस दूंगा जी कि आप अगर अपने फिक्स एसेट्स को या किसी भी चीज़ को अगर आप इनकम को अगर आप देखें तो ऐसे तरीके से करें जो एयर रिलेटेड हो, जैसे यूट्यूब हो गया या किसी ऐसी चीज़ हो गई जो फेसबुक है, यूट्यूब है, इंस्टाग्राम है। अगर आप अपने काम को एयर के थ्रू प्रमोट करें आपको अच्छा फ़ायदा मिलेगा। राहु यहाँ पे सडन गेन देगा आपको सेकंड हाउस में, और राहु आपके लिए उतना नेगेटिव नहीं है। हो सकता है मंगल के घर पे सेकंड हाउस में बैठा है तो आपको लग रहा हो जी कि ये मारक है और मंगल लेके और मांगलिक भी हैं आप, इसलिए ये दिक्कत हो, हो रही हो। लेकिन मैं आपको ये बोल सकता हूँ जी कि आप जितना एयर, एयर में जाएंगे, आप कम्युनिकेशन में जाएंगे, जितना आप, अ, आप वीडियोस में जाएंगे, जितना आप, अ, इन सब चीज़ों में जाएंगे जिसमें जो इनविजिबल चीज़ें हैं लेकिन फील की जा सकती है, एहसास की जा सकती है, समझ सकते हैं, उन सब चीज़ों में राहु आपको अच्छा फ़ायदा देगा। राहु के उपाय कर सकते हैं, राहु के उपाय बहुत सारे हैं, आप कर सकते हैं, मैंने कई वीडियोस में बोले हैं, देख लीजिएगा। साइमल्टेनियसली गुरु की महादशा चल रही है तो गुरु के भी कुछ उपाय करिए। हाँ, राहु यहाँ बैठा हुआ आपको लोन की भी, आपको लोन दिलवाने, दिलाने के लिए भी करेगा। उम-, उम्मीद करता हूँ जी कि आप लोन ना लें, क्योंकि यहाँ पे आप अगर लोन लेंगे तो आपको परेशानी होगी। अब बात आती है कि फॉरेन लैंड में आप सेटल हो सकते हैं कि नहीं हो सकते। फॉरेन लैंड में आप बिल्कुल सेटल हो सकते हैं, चार प्लेनेट बैठे हुए हैं, ऑब्वियसली फॉरेन लैंड में आपको बेनिफिट है, इसमें कोई नो डाउट नो ब्रेनर। किसी भी पंडित ने कुंडली खोली होगी तो सबसे पहले यही बोला होगा फॉरेन भेज दीजिए, क्योंकि ये लॉजिक है आपकी कुंडली में, सिंपल सॉर्टेड लॉजिक है। अब आप ये कह रहे हैं जी कि आपका हार्ड वर्क मटेरियलाइज नहीं हो रहा है। आपके दूसरा सवाल ये था आपका हार्ड वर्क मटेरियलाइज नहीं हो रहा, उसका शायद रीज़न ये है क्योंकि आप कहीं ना कहीं स्मार्ट तरीके से काम करने की कोशिश कर रहे हैं। आपकी ग्रोथ स्लो होगी, थोड़ी सी स्लो होगी, क्योंकि राहु यहाँ पे बैठ के बार बार घुमाएगा, परेशान करेगा और जुपिटर वैसे ही एक्सपेंसेस के हाउस में बैठा है। अगर आप बर्थ प्लेस से बाहर चले जाएंगे तो आपके लिए अच्छा बेनिफिशियरी रिजल्ट देगा।
अगर आप शादी कर लेंगे तो आपने एक बार यहाँ पे ये भी बोला जी कि शादी कर लूँ क्या बेनिफिट मिलेगा, उसके रिगार्डिंग भी एक बात बता देता हूँ। आपकी जो वीनस है वो इनकम के हाउस में बैठा है, अगर आप शादी करेंगे तो भी आपको इनकम बेनिफिट मिलेगा। आपके वाइफ के थ्रू हो सकता है, उनके इन लॉज के थ्रू आपको काफ़ी सारे बेनिफिट मिल जाए, इनकम में आपको सपोर्ट मिल जाए। आप जिनसे शादी करें उनसे आपको इन, इन उनके इन लॉ उन, उनकी मतलब एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी या इन लॉ से आपको इनकम में फ़ायदा मिले, ये ज़रूर हो सकता है। और मंगा मांगलिक है तो शादी करने से पहले ज़रा सा ये चेक करवा लीजिएगा जो कि मांगलिक का आपका कैसा रहेगा, क्या मतलब उसकी उपाय करवा के ही शादी करिएगा या किसी मांगलिक से ही, जो जिनसे शादी करें वो भी मांगलिक हो तो तो ठीक है। अब बात बचती है कि इनकम जनरेशन कैसी होगी। इनकम जनरेशन स्लो होगी यहाँ पे। रीज़न रीज़न बीइंग आप अभी भी इंडिया में बैठे हैं, अपने बर्थ प्लेस के आसपास होंगे तो बिल्कुल स्लो हो जाएगी। आपको अपने बर्थ प्लेस से दूर जाना पड़ेगा, चाहे वो इंडिया में हो या फॉरेन में हो। अगर आप फॉरेन चले जाते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। आप इनकम कहाँ से करेंगे? आप जॉब से भी इनकम कर सकते हैं, आप इनकम से भी इनकम कर सकते हैं। आपके मंगल पहले घर में बैठा हुआ है, अगर मंगल पहले घर में बैठा हुआ है मांगलिक ज़रूर बनाता है, लेकिन बिजनेस से भी आपको इनकम प्रोवाइड कर रहा है। और मंगल यहाँ पे देखा जाए तो फिक्स एसेट का भी मालिक होके खुद फर्स्ट हाउस में बैठा है, तो आप अपनी मेहनत से या अपने लिए फिक्स एसेट बना लेंगे अगर आप मेहनत करेंगे तो। ये भी हो सकता है कि आफ्टर मैरिज आपके फिक्स एसेट बनना शुरू हो जाए, क्योंकि मांगलिक हैं आप, मांग, मांगलिक किसी पर्सन से शादी करें, लेकिन वो हो सकता है आपके लिए प्रोडक्टिव हो, वो आपके लिए बेनिफिशियरी हो, आपको सडन गेन प्रोवाइड करते हैं। वीनस यहाँ पे बैठा हुआ है इलेवन घर में, आपको सडन गेन <clears throat> और लग्नेश होके भी बैठा हुआ है, तो आपको sudden gain at presently Venus की अंतर्दशा चल रही है, एट प्रेजेंटली आपको सडन गेन मिल सकता है। 25, मैंने आपको जो डेट बताया है 25 अक्टूबर, अक्टूबर 2025 तक आपको सडन गेन के भी चांसेस बनते हैं। अगर आप शादी कर लेते हैं तो हो सकता है जी कि आपके कुटुंब, उनके कुटुंब से इन लॉ से आपको बेनिफिट मिले, सडन गेन मिले। अब वो आप पर डिपेंड करता है जी कि आप शादी कब करना चाहते हैं, आप कब नहीं करना चाहते। मैं जीवन के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बता देता हूँ। हाँ, केतु के आपने पूछा, एक आपको केतु के सब पीरियड में आपका एक्सीडेंट हुआ था, उसका रीज़न यही है केतु एट्थ हाउस में बैठा है और केतु अच्छे घर में नहीं बैठा, केतु यहाँ पे अच्छे रिजल्ट नहीं दे रहा है, इसलिए। हाँ, दूसरा पॉइंट ये है जी कि आप मुझसे कहते हैं सर अगर केतु की दशा अंतर कैसी रहेगी। देखिए केतु की तो अंतरदशा अभी के लिए तो जुपिटर से निकल गई है, इसके बाद जब केतु की अंतरदशा आएगी वो आएगी जब शनि की महादशा चलेगी। जब शनि की महादशा चलेगी तब आप जब केतु की अंतरदशा आएगी वो भी छोटे पीरियड के लिए आएगी, तो भी वो आप आपको आपको सेव करके आपको अपने आप को सेव कर। और शनि के बाद शनि की महादशा जो चलेगी 2031 के बाद करीबन करीबन 19 साल के लिए चलेगी। 19 साल की केतु की मतलब दो हज़ार इकतीस के बाद 2031 जब जुपिटर की महादशा खत्म होगी, जो मैंने आपको बोला, उसके बाद 19 साल के लिए शनि की महादशा आएगी।
और उसके बाद फिर आएगी मरकरी की महादशा, बुध की महादशा। तो बुध की महादशा भी करीबन 16-17 साल के लिए आती है। 16-17 साल तब हो गए तो 19 साल, 16-17 साल और अभी के करीबन करीबन 7-8 साल। तो अभी आप पकड़ेंगे तो आपके पास करीबन करीबन 40-45 साल का अभी और एज है। आपकी उम्र अभी 29 है। अगर मैं उसमें और 20 ईयर्स और 36 ईयर्स ऐड कर लूँ तो आप 66 के हो जाते हो और उसमें 7 साल और करो 72 73 को। तो केतु की जब महादशा आएगी तब आप ओल्ड एज पे होंगे, 72 के पार होंगे। केतु यहाँ बैठ के सडन गेन जरूर दिलवा सकता है अपनी अंतरदशा और अपनी महादशा में, अंतरदशा में भी दिला सकता है, लेकिन हेल्थ इश्यूज देगा, चाहे वो शनि की दशा में हो। शनि की दशा में शायद वो कैसा असर देगा अनप्रिडिक्टेबल है, मैं नहीं कह सकता, लेकिन वो खराब भी दे सकता है और पॉजिटिव दे सकता है। बुध की दशा में तो अच्छा नहीं देगा, रीज़न ये बुध खुद ट्वेल्थ हाउस का ओनर है। तो आपकी अंतरदशाओं में आपको सावधान रहना पड़ेगा, लेकिन वो ज़्यादा टाइम के लिए नहीं आएंगी। लेकिन जब केतु की महादशा आएगी वो आपके लिए ख़राब होगी, लेकिन वो 70 प्लस के एज पे आएगी। और आपको भी समझना चाहिए जब 70 प्लस की एज हो जाएगी आपकी तो आप ओल्ड एज में होंगे, तब आपको अपने आप को देखना ही पड़ेगा, केयरफुल रहना ही पड़ेगा, और तब आपका एक एंड ऑफ द टाइम आ, आता ही है, तो वो आपको एक्सेप्ट ही करना पड़ेगा। तो केतु की अंतर्दशा महादशा आपके लिए ख़राब होगी, वो जब होगी तब होगी, वो बहुत लंबा है, अभी के लिए नहीं। सिर्फ अंतर्दशाओं पर ध्यान रखिएगा जी कि वो कितने दिनों के लिए आ रही है और वो कैसी आ रही है और किस टाइम पे आ रही है, उस टाइम पे आपको अपना ख्याल रखना पड़ेगा, ठीक है जी। अब दूसरी बात बची, अब बात ये बची आ, क्या रह गया इसके अंदर। अब वेल्थ जनरेशन मैंने आपको बोला है जी कि अगर बाहर से आप इनकम करेंगे तो अच्छा है, उसका रीज़न मैंने आपको बोल दिया जी कि क्यों होना चाहिए। हाँ, अब लॉजिक की बात ये बचती है कि मंगल अगर आपके फर्स्ट हाउस में बैठा हो और libra लगन में बैठा हो तो वीनस के घर में बैठा है, यहाँ पे मंगल आपके लिए अच्छा फ्रेंडली नहीं है, मैं ये बोलूँगा। और राहु भी सेकंड हाउस में बैठा हुआ है। इन दोनों की कॉम्बिनेशन देख के मैं एक चीज़ बोल सकता हूँ जो कि आपको हो सकता है आपका दिमाग थोड़ा जल्दी गर्म हो जाता होगा, पोलाइट रहते हैं आप क्योंकि वीनस है, पोलाइट लगन वीनस है, पोलाइट रहेंगे, लेकिन वीनस भी खुद जाके सन के हाउस में बैठ गया है। इस कारण से हो सकता है जी आपका दिमाग बहुत जल्दी गर्म हो जाता हो और उसका आपको कहीं ना कहीं इफेक्ट झेलना पड़ता हो, और आपके जवान पे कहीं ना कहीं कोई लोग समझते हैं कि आप बहुत ज़्यादा स्मार्ट या बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल है या बहुत ज़्यादा कुछ दिखा रहे हैं। उस पॉइंट पे आके लैंग आपकी जो कम्युनिकेशन है, कम्युनिकेशन अच्छी है, लेकिन वो ओवरबर्डनिंग या कहीं ना कहीं स्मार्टनेस ना दिखाए। अगर वो दिखाएगा तो आपके लिए कॉम्प्लिकेशन ये दोनों चीज़ें करेंगी। तो मंगल को थोड़ा सा अपने गुस्से पे कंट्रोल करिए, थोड़ा सा अपने कम्युनिकेशन को संभाल के चलिए, लोगों को फ्रेंडली नेचर पे रखिए, तो आपके लिए बेनिफिशियरी रहेगा। मेरे को लगता है जी कि इतना मेरे लिए अभी के लिए आपके आपको जितना हो सके उतना मैंने गाइड कर दिया है। I hope आपको आपकी लाइफ के आपकी लाइफ के रिगार्डिंग जितना, हाँ आपका शनि योग कारक प्लैनेट है, यहाँ पे शनि बैठ के योग कारक है, त्रिकोण और केंद्र का मालिक होकर बैठा हुआ है, तो आपको अच्छा रहेगा। बहरहाल ये आपका था अजय जी, आपके रिगार्डिंग जो मैंने रीडिंग करनी थी वो कर दी है। आई होप आपको पसंद आए।